Hello guys, welcome to our channel DK pharma tutorial. Guys, तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं thyroid hormone analogues and their inhibitors. तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो गाइस आइए स्टार्ट करते हैं हम अपने टॉपिक को। तो गाइस इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले हम सबसे पहले thyroid gland क्या होता है उसका एक जनरल इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। Thyroid gland is a composed of over a millions of cluster of follicles. तो thyroid gland जो है वो एक Endocrine ग्लैंड्स है जो कि मिलियंस ऑफ फॉलिकल्स के क्लस्टर से मिलकर बना होता है। Follicles are spherical and consist of epithelium cells surrounded surrounding a central mass called colloids. तो जो फॉलिकल्स होते हैं वो स्फेरिकल्स होते हैं शेप में और ये एपिथेलियम सेल्स से मिलके बना होता है। Normal thyroid gland secretions thyroid hormone. तो thyroid gland से मेनली जो है वो thyroid हार्मोन का सिक्रेशन होता है। तो थायराइड हार्मोन्स कौन कौन से होते हैं? तो थायराइड हार्मोन जो है थायरोक्सिन जिसको हम बोलते हैं T four, L thyroxine, tetra iodo L thyroxines. Second है ट्राई आइडोथायरोनिन्स जिसको हम बोलते हैं टी थ्री, तो लियोथायरोनिन्स एंड ट्राई आइडो एल थायरोनिन्स। तो ये था थायराइड हार्मोन। देन अब हम देखते हैं important biological functions of thyroid hormone. Normal human growth and development. तो ये जो है ह्यूमंस के नॉर्मल ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। And second metabolism of thyroid hormone occur in liver and brains. तो थायराइड हार्मोन का मेटाबॉलिज्म जो है वो लीवर एंड ब्रेन्स के थ्रू होता है। T S H regulate serum thyroid hormone by negative feedback systems. तो थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स है वो नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म के थ्रू जो है थायराइड हार्मोन्स का सिक्रेशन है उसको रेगुलेट करता है। तो ये कैसे होता है इसको हम देखते हैं एक डायग्राम से। तो ये है hypothalamus, pituitary glands and thyroid glands. तो ये जब भी हाइपोथैलेमस में जब भी कोई भी स्टिमुली मिलता है तो हाइपोथैलेमस जो है थायरोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन्स के रूप में एक सिग्नल भेजता है Anterior pituitary ग्लैंड्स को। तो Anterior pituitary ग्लैंड से फर्दर है थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स का सिक्रेशन होता है जो कि thyroid gland को स्टिमुलेट करता है। तो फिर thyroid gland जो है वो थायराइड हार्मोन जैसे कि T three and T four को सिक्रेट करता है। तो कभी-कभी क्या होता है ये T three and T four का कंसंट्रेशन जो बॉडी में काफ़ी बढ़ जाता है, तो हमारी बॉडी की जो नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म होती है वो एक्टिवेट हो जाती है और इसको मेंटेन करने की कोशिश करती है। तो ये फर्दर क्या करेगी, सिग्नल भेजती है Anterior pituitary ग्लैंड को एंड हाइपोथैलेमस को, और फिर इसका जो सिक्रेशन है वो रेगुलेट हो जाता है। तो इस ये था, काफ़ी अच्छे से समझ में आएगा ये आपको। तो अब हम आगे बढ़ते हैं।
तो अब हम देखते हैं बायोसिंथेसिस ऑफ थायराइड हार्मोन। तो biosynthesis of thyroid hormone mainly five step में कंप्लीट होता है। तो फर्स्ट है आयोडाइड अपटेक और ट्रैपिंग, सेकंड है ऑक्सीडेशन एंड आयोडीनाइजेशन, थर्ड है कपलिंग, फोर्थ है स्टोरेज एंड रिलीज, फिफ्थ है peripheral conversion of T four and T three. तो इस इसको हम एक ब्रीफ में देख लेते हैं एक डायग्राम से। तो ये है डायग्राम जिसमें हम देखेंगे थायराइड हार्मोन का बायोसिंथेसिस। तो इस यह है पेरिफेरल टिश्यू, यह है फॉलिकुलर सेल्स एंड यह है कोलॉइड्स जिसको हम बोलते हैं टायरोग्लोबुलिन्स। तो सबसे पहले पेरिफेरल से आयोडीन एंड सोडियम जो है, sodium iodine iodide trans, transport systems के थ्रू ये फॉलिकुलर सेल्स में आते हैं। फिर ये पेंड्रिन्स के थ्रू जो है, जो कोलाइडल सेल्स में है वो अपटेक कर लिए जाते हैं। तो फिर ये आयोडाइड जो है वो थायराइड परऑक्सीडेज एंजाइम के प्रेजेंट में इसका ऑक्सीडेशन होता है, ये फिर आयोडीन में कन्वर्ट होता है। फिर ये आयोडीन जो है वो टायरोसिन रेसिड्यूज के साथ जो है बाइंड होता है, अटैच होता है और फिर इसका आयोडीनाइजेशन होता है टायरोग्लोबुलिन्स में। तो जब इसका आयोडीनाइजेशन होता है तो D I T means di iodotyrosines and M I T means mono iodotyrosines जो है वो फॉर्म होता है। फिर जो है टायरोसिन थायराइड परऑक्सीडेज एंजाइम के प्रेजेंट में फर्दर इसका कपलिंग होता है, means D I T and M I T जो है वो कपल्स होंगे फर्दर, तो क्या फॉर्म होगा टी थ्री। तो ये क्या है, ये मोनोमर था, ये डाइमर था, तो डाई एंड मोनो क्या हो जाएगा ट्राई, तो ये है T three and di di मिलके क्या हो जाएगा टेट्रा, तो ये है टी फोर। तो फिर ये जो है T three, T four, D I T and M I T जो है वो टायरोग्लोब्यूलिन्स के साथ जो है अटैच हो जाते हैं और इसका जो है एक्सोसाइटोसिस हो जाता है फॉलिकुलर सेल्स में। तो फॉलिकुलर सेल्स में फर्दर जो है लाइसोसोमल प्रोटियोलाइसिस एंजाइम्स के प्रेजेंस में इसका जो है ब्रेकन डाउन होता है। तो जो T three and T four जो है वो पेरीफेरल टिश्यू में जो है रिलीज़ होता है एंड जो M I T and D M D I T जो है वो फर्दर यूज़ किए जाते हैं यहाँ से। एंड जो फिर जो है T four and T three में जो है टी फोर का सिंथेसिस जो है अधिक होता है। तो फिर क्या होगा, टी फोर से टी थ्री का कन्वर्सन होगा हमारे पेरिफेरल टिश्यू में। तो इस ये था नॉर्मल सा बायोसिंथेसिस ऑफ थायराइड हार्मोन। तो अब इसको हम डिटेल में देखते हैं स्टेप बाय स्टेप। फर्स्ट है iodide uptake. Thyroid cell have a active transport process, sodium iodide symporters. Iodide trans-, uh, trapped by follicular cells is carried across the apical, uh, apical membrane by another transport termed pendrins. तो जैसे कि हमने देखा था कि थायराइड सेल्स में एक जो है सोडियम आयोडाइड ट्रांसपोर्ट सिस्टम होता है जिसके through sodium and iodide ion जो है वो ट्रांसपोर्ट होते हैं फॉलिकुलर सेल्स में, फिर फर्दर ये पेंड्रिन्स के थ्रू जो है कोलाइडल सेल्स में जो है वो ट्रांसपोर्ट किए जाते हैं। देन सेकेंड है oxidation and iodinization. Iodide oxidize by membrane bound thyroid peroxidase enzyme. तो ये थायराइड पेरोक्सीडेज एंजाइम क्या होते हैं? Iodinium ion, hypoiodous acid, enzyme linked hypodase with help of hydrogen peroxides. तो ये है थायराइड पेरोक्सीडेज एंजाइम। तो ये जो थायराइड पेरोक्सीडेज एंजाइम था वो आयोडाइड को ऑक्सीडेशन कर रहा था इसका आयोडाइड का, और इसको आयोडीन में कन्वर्ट कर रहा था। तो ये जो है फिर से ये आयोडीन जो है कंबाइन होता है किसके साथ, टायरो, टायरोसिन रेसिड्यूज के साथ, एंड जो है मोनो आयोडोटायरोसिन्स एंड डाई आयोडोटायरोसिन्स का फॉर्मेशन होता है। तो ये फॉर्म हुआ था हमारा D I T and M I T. Then third step है coupling. Normally much more T three is form than T four. Oxidation of iodide and coupling are both stimulated by thyroid peroxidase enzyme. तो जो है ये आयोडाइड से आयोडीन का बनना एंड जो यहाँ से डी आई टी से D I T and M I T का जो कपलिंग होना था वो थायराइड पेरोक्सीडेज एंजाइम के प्रेजेंस में होता है। तो फिर ये यहाँ पे इसकी कपलिंग होती है D I T, D I T and M I T D I T की। तो फिर यहाँ पे T three and T four का फॉर्मेशन होता है। फिर हम देखते हैं fourth stage, storage and release. M I T, D I T, T three, T four all attach to thyroglobulin and store in colloidal thyroglobulin molecules taken up by the follicular cell by the process of endocytosis and broken down by the lysosomal protease. तो गाइस यहाँ पे हम देखते हैं इसको। तो जो डी आई टी थी, एम आई टी थी और T four and T three जो है ये मेम्ब्रेन बाउंड थायरोग्लोबुलिन इसके साथ बाउंड होता है और ये फर्दर ये रीअपटेक हो जाते हैं फॉलिकुलर सेल्स में। तो फॉलिकुलर सेल्स में एंडोसाइटोसिस के थ्रू जब ये अपटेक होते हैं फिर क्या होता है, लाइसोसोमल्स प्रोटीएज एंजाइम के प्रोटियोलाइसिस एंजाइम के प्रेजेंस में इसका ब्रेकन डाउन हो जाता है। तो जो T three and T, T four जो है वो रिलीज़ होता है और जो है, अ, D I T and M I T जो है वो फर्दर यूज़ के लिए यहाँ पे रहते हैं। फिर ये जो है T three and T four जो है वो पेरीफेरल टिश्यू में इंटर करते हैं। फिफ्थ है peripheral conversion of T four to T three. तो पेरीफेरल टिश्यू जैसे कि जो लीवर एंड किडनी जो है वो टी फोर को टी थ्री में कन्वर्ट करता है with the help of enzyme iodothyronine deiodinase. तो ये एंजाइम जो है वो टी थ्री, टी फोर को टी थ्री में कन्वर्ट करता है।
देन हम देखते हैं फार्माकोलॉजिकल एक्शंस। फर्स्ट है जीआईटी। तो ये जीआईटी में इंक्रीज़ कर देता है एपेटाइट को, जिसके कारण फूड इनटेक जो है वो इंक्रीज़ हो जाता है। इंक्रीज़ कर देता है डाइजेस्टिव जूस के सिक्रेशंस को, जिसके कारण डाइजेशन जो है इम्प्रूव हो जाता है। ये जीआईटी मोटिलिटी को भी इम्प्रूव कर देता है, जिसके कारण क्या होता है डायरिया। थर्ड है सी, सेकेंड है सीएनएस। तो ये कैटेकोलामिन सेंसिटिविटी को इंक्रीज़ कर देता है। थर्ड है ब्लड्स, तो ब्लड्स में ये क्या करेगा, हाइपोटेंशन काउज करेगा। फोर्थ है स्केलेटॉन मसल्स, तो ये स्केलेटल मसल्स को क्या कर देगा, वीक कर देगा एंड जो है फ्लेवी मैक्सोएडेमा काउज होगा। फिफ्थ है नर्वस सिस्टम्स, तो ये हाइपरथायरॉयडिज्म जैसे कि anxiety, nervousness and excitement, tremor जो है वो काउज करेगा। देन है डिसीज ऑफ थायराइड ग्लैंड्स, तो थायराइड ग्लैंड्स में मेनली टू टाइप्स के डिसीज होंगे। हाइपरथायरॉयडिज्म के मतलब जब थायराइड हार्मोन्स का सिक्रेशन एक्सेसिव होगा तो क्या होगा, thyrotoxicosis and Grave disease. And second है हाइपोथायरॉयडिज्म, मीन्स इसमें थायराइड हार्मोन का लेवल कम हो जाएगा। तो इसमें सबसे पहला जो चिल्ड्रंस में होता है क्रेटिनिज्म एंड एडल्ट्स में होता है मैक्सोएडेमा। तो ये था इसका फार्माकोलॉजिकल एक्शंस एंड उसके डिसीज थायराइड ग्लैंड्स के। देन अब हम डिस्कस करेंगे एंटी थायराइड ड्रग्स, जिसको हम बोलते हैं thyroid inhibitors. These are those agent which lower the function of over active thyroids. तो ये एक ऐसे ड्रग्स हैं जो कि ओवर एक्टिव थायराइड की एक्टिविटी को ओवरकम कर देता है। थायरोटॉक्सिकोसिस, तो ये इसका मतलब होता है excessive secretion of thyroid hormone. तो थायराइड हार्मोन का सिक्रेशन एक्सेसिव होगा तो क्या होगा, Grave disease and toxic nodular goitre जो है वो काउज होता है। तो हम देखते हैं अब इसका क्लासिफिकेशंस। तो ये है गाइस थायराइड इनहिबिटर का क्लासिफिकेशन। इसको मेनली फोर क्लासेस में डिवाइड किया गया है। Inhibit thyro sorry hormone synthesis, तो इसमें आता है propyl thiouracil, methiomazoles and carbimazoles. Second है इनहिबिट आयोडाइड ट्रैपिंग, तो इसमें फर्स्ट आता है ionic inhibitor, thio thiocyanates and perchlorate and nitrate. Third है inhibit hormone release, iodine organic iodides and destroy thyroid tissue. तो इसमें हम थायराइड टिश्यू को ही डिस्ट्रॉय कर देंगे। तो देखते हैं इसको अब हम फर्स्ट थायराइड सिंथेसिस inhibitors. तो इसमें फर्स्ट आता था प्रोपाइल थायोरासिल्स। तो anti thyroid drug bind to the thyroid peroxidase and prevent oxidation of iodine iodides residues. तो ये जो है जो थायराइड पेरोक्सीडेज जो एंजाइम था, जो कि आयोडाइड को आयोडीन में कन्वर्ट कर रहा था ऑक्सीडेशन के थ्रू, तो वो उसके साथ बाइंड हो जाएगा और उसकी एक्टिविटी को डिक्रीज़ कर देगा, जिसके कारण जो है आयोडाइड से आयोडीन जो है नहीं बनेगा। तो यहाँ पे इसको देख लेते हैं हम। तो ये जो है आयोडाइड से आयोडीन बन रहा था जब थायराइड पेरोक्सीडेज एंजाइम यहाँ पे प्रेजेंट था और उसका ऑक्सीडेशन हो रहा था, तो जो है anti-thyroid drug जो है वो इस एंजाइम के साथ जो है वो बाइंड हो जाएगा और इसकी एक्टिविटी को डिक्रीज़ कर देगा, जिसके कारण आयोडीन जो है वो नहीं बनेगा। And inhibit inhibition of iodinization of tyrosine residue to form T three and T four. And ये फर्दर क्या कर देगा, ये यहाँ पे फिर आयोडीनाइजेशन की प्रोसेस हो रही थी, जिसके कारण T three and T four जो है वो फॉर्म हो रहा था, तो वो फर्दर जो है ब्लॉक हो जाएगा इस ड्रग्स के through. And propyl thiouracils also inhibit peripheral conversion of T four to T three. तो प्रोपाइल थायोयूरासिल जो है वो जो पेरीफेरल में टी फोर से टी थ्री का कन्वर्सन हो रहा था उसको इनहिबिट कर देता है। Then हम देखते हैं इसका फार्माकोकाइनेटिक्स। तो फर्स्ट है अब्जॉर्प्शन जो है इसका ओरली होता है, इसका डिस्ट्रीब्यूशन पूरे बॉडी में होता है, मेटाबॉलिज्म होता है ये लीवर के थ्रू, एंड इसका एक्सक्रेशन होता है यूरिन में, यूरिन के थ्रू। एंड then हम देखते हैं इसका यूज़। तो इसका यूज़ हम थायरोटॉक्सिकोसिस के लिए करते हैं एंड थायरो थायरोटॉक्सिक क्राइसिस के लिए, मीन्स जो थायराइड हार्मोन्स का जो सेक्रेशन एक्सेसिव हो जाता है, जिसके कारण क्या होता है जो हाइपरथायरॉयडिज्म जो है वो एक्सेसिव हो जाता है, तो उसको भी ट्रीट करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। Then इसका एडवर्स रिएक्शन देखते हैं हम। तो इसमें फर्स्ट है nausea, G I T distress, maculopapular pruritus, rashes. तो इसमें स्किन में रैशेस हो जाते हैं, जिसके कारण जो है रेड स्पॉट्स दिखाई देते हैं। Then है hepatitis and cholestatic jaundice and agranulocytosis. अब हम देखते हैं ionic इनहिबिटर का mode of actions. तो इसमें परक्लोरेट थायोसाइनेट था जो कि आयोडाइड के अपटेक को इनहिबिट कर देता है। Thiocyanate also inhibit iodinization at high dose. तो ये जो थायो थायोसाइनेट जो है वो आयोडाइ आयोडीनाइजेशन की प्रोसेस हो रही थी उसको भी इनहिबिट कर देता है अगर इसको हम हाई डोज में यूज़ करते हैं तो। फिर अब हम देखते हैं इसका यूज़। तो ये जो है परक्लोरेट जो है वो थायराइडल अपटेक को ब्लॉक कर देता है और जो है हाइपरथायरॉयडिज्म उसको प्रिवेंट करता है। इसका साइड इफ़ेक्ट देखते हैं, एप्लास्टिक एनीमिया एंड टॉक्सिक्स। तो ये था इसका साइड इफ़ेक्ट्स। तो इस ये था सिंपल सा हमारा topic thyroid hormone analogues and their inhibitors. तो इस video आपको काफ़ी अच्छे समझ में आएगा, तो इस video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, और इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ। Thank you.